दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे विष्णु पुराण में बताए गए ऐसे पांच कामों के बारे में जिनको स्त्री या पुरुषों को ज़्यादा समय तक नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से घर में दरिद्रता, कलेश एवं नकारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगता है, जिससे मनुष्य का जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। आइए जान लेते हैं इन कार्यों के बारे में जिन्हें स्त्री या पुरुषों को ज़्यादा समय तक नहीं करना चाहिए। और इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें और दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, विष्णु पुराण ग्रंथ में भी कुछ ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जिसको अगर घर की स्त्री या पुरुष लंबे समय तक करते हैं तो उन्हें काफ़ी सारे दुखों का सामना करना पड़ सकता है और वह निरंतर परेशानी का भी सामना करना पड़ सकता है। और दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरी जानकारी आपके लिए बहुत ही खतरनाक हो सकती है। तो शुरू करते हैं पहले काम से। नंबर एक, ज़्यादा देर तक स्नान करना। जी हाँ दोस्तों, विष्णु पुराण की माने तो पुरुष या स्त्री को ज़्यादा देर तक स्नान नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि अगर कोई भी मनुष्य ज़्यादा देर तक स्नान करता है तो उसे स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं झेलनी पड़ सकती हैं, जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी इत्यादि। विष्णु पुराण में ये भी बताया गया है कि सभी घर की स्त्री और पुरुषों को सूर्य उदय से पहले ही स्नान करना चाहिए। इससे सूर्य देव प्रसन्न होते हैं, साथ ही लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं, जिससे घर में सुख शांति रहती है। स्नान करने के बाद हमेशा सूर्य देव को नमन जरूर करना चाहिए। नंबर दो, ज़्यादा देर तक सोना। जी हाँ दोस्तों, विष्णु पुराण के अनुसार घर में कोई भी स्त्री या पुरुष ज़्यादा देर तक सोता है तो उससे घर में दरिद्रता उत्पन्न होती है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो अधिक देर तक सोना सेहत के लिए हानिकारक होता है, जिससे पूरे दिन आलस बना रहता है और शरीर में दर्द रहता है। इसलिए हमें सुबह जल्दी उठना है और घर की साफ सफाई करनी है, पूजा पाठ करनी है, जिससे देवी माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो और घर में माँ लक्ष्मी का वास रहे। नंबर तीन, क्रिया। विष्णु पुराण के अनुसार किसी भी स्त्री पुरुष को आपस में ज़्यादा समय तक काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि धार्मिक ग्रंथों और शास्त्रों के अनुसार ज़्यादा देर तक काम क्रिया करना अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से घर में दरिद्रता उत्पन्न होती है। हमेशा ध्यान रखें कि अगर आप काम क्रिया करते हैं तो उसके बाद स्नान अवश्य करें। काम क्रिया करने के तुरंत बाद स्त्री या पुरुष को पूजा पाठ बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से देवी देवता नाराज़ हो जाते हैं। इससे उनका अपमान होता है, क्योंकि काम क्रिया करने के बाद में पति या पत्नी दोनों अपवित्र हो जाते हैं। नंबर चार, रात में देर से सोना। किसी भी पुरुष या स्त्री को रात में ज़्यादा देर तक जागना नहीं चाहिए। अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है, ज़्यादा देर तक जागता है रात में, तो ये उसकी दृष्टि के लिए अच्छा नहीं माना जाता। साथ ही ज़्यादा देर से सोने वाले व्यक्ति का मानसिक स्वास्थ्य बिगड़ जाता है। वहीं स्त्रियां पुरुष धीरे धीरे आलसी बनने लगते हैं और देर से उठते भी हैं और रात में भी देर से सोते हैं। नंबर पाँच, देर तक व्यायाम करना। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो हमें रोज़ाना व्यायाम करना चाहिए। ऐसा करने से हमारा स्वास्थ्य ठीक रहता है और हमारी दिनचर्या भी काफ़ी अच्छी निकलती है और साथ ही हमें पूरे दिन अच्छा महसूस होता है और शरीर भी जवान रहता है। अगर विष्णु पुराण की माने तो हमें ज़्यादा देर तक व्यायाम भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें ऐसा बताया गया है कि अगर हम ज़्यादा देर तक व्यायाम करते हैं तो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। इसीलिए हमें अधिक समय तक व्यायाम भी नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे वह कुछ काम जो विष्णु पुराण के अनुसार स्त्री या पुरुष दोनों को ही ज़्यादा देर तक नहीं करने चाहिए। और दोस्तों, अगर आप भी माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय श्री krishna या जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।